कि तॉपिक वैपनिंदी लूति रिमेंग तॉपिड़े अभी फॉपिशन्च वाइट कौन रिमेंग तॉपिछन्च का इससे एक किलम ती दिए अदिए और वहां कंड़िशन भी डादी है यह उसका जो एंगल है वो कहां पर लाय हो रहा या वो किससे ग्रेटर है किसे लेसे तो अधर टिग्नोमेट्रीक फॉंक्शन संग कैसे फाइंड आट करेंगे इस इस पुश्चिन फाइंड अधर टिग्नोमेट्रीक फॉंक्शन इफ इस पॉस्चिन सार्वेर्श फॉस्ति इस उग्वांश एकटर टू माइन इस फ्रीट वाइव और टूर्ट है तिटा इस ग्रेंटेटीड एन लेस नेस थैने इस नेट्टीड इसके तो पॉस्चिन है सब्सक्राइब लोह यहां पर एक ट्रीक्ट फॉंक्षन दिया कॉश्ट धीडाए और आपको अगर में साइन भीड़ी से तो यहाँ पर पहले की शुरुआच कर रहा है सब्सक्राइब कर दो आपको दिया है तो आप साइन थीटा निकाल सकते विजली कैसे क्या फॉर्मूला है फिंडामेंटल आइडेंटिटी से ठीक है वी नो दाइट साइन स्कूर धीटा असस स्कूर धीटा कि सैन स्कूर टीटा सब्सक्क्राइब क्या है माइनस 3 by 5 फोग स्कार इस एक्वल तो 1 साइब स्क्वेड थीटा इस इक बाइनस इसका स्क्वेड करके दर लें नाइन अपन 25 क्रॉस्टिक्पिकेशन करेंगे तो 16 अपन 25 25-9 16 ओक तो साइब स्क्वेड थीटा तो साइब थीटा इस इक्वल क्या रहेगा प्लस माइनस 4 by 5 यहां पर प्लस माइनस 4 अपन 5 लेकिन दोनों में से कुन सी वैल्यू कंसिडर करनी है इसके लिए यह जो सेकंड कंडिशन भी है बट थीटा इस इस ग्रेटर गैं 180 डिक ακंड टू इस इटा म कंडिशन बैं कि जो हुगा डेखो 3 है था रहेगा क्यों है आपको यह है यह तो सबूंटी से गूरेटर और टू सर रहेगा कोन पॉसिटीव होता है वह याद रखो एए एस टी सी थाइन और कॉट पोजिटिव रहेटा है आप किसके लिए नौट कर रहे हैं यहां पर साइन के लिए नौट कर रहे साइन क्या रहेगा थोड पॉटर्ट में निगेटिव रहेगा तो देरफोर साइन थीटा ट्रिए आप निकाल सकत्ते हो थे यह इंट्र सेटरेलेशन आपको मता है इंटेर निगंट्र पॉट फैने फ्रॉट थीटा के लिए निग्ए और कॉसक्व क्या था है इस फॉटन 10-10 3-4 2-1 2-3-10 3-4 13 325 ए यूज विल गैंशर 4d3 3 business 10 अब टान पता है तो इंटर रिलेशन से कवाट निकाल सकते हो कॉट ठिटा इग नमेरोगे होता है 1 अपाउं टेट अब होता है यह कॉस्त इटा पॉर्ण से फोर्ण टिटा इस पूर्ण 3 so it is 3 by 4 4 theta means next sine cost and cot okay cosec theta is equal to 1 upon sine theta so 1 upon sine theta what is the value of sine theta it is minus 4 by 5 so minus 5 by 4 this is cosec theta then 6 theta 6 theta is equal to 1 upon cos theta so 1 upon cos theta cos theta minus 3 by 5 so it is minus 5 by 3 it is 6 theta 6 to cover the function of the function of the remaining trigonometry function यहां पर यह पार्ट इंपॉर्टंट है जो प्लॉस माइनस है उसमें से वेली बंसितर करना इस पार्ट इस लिए थीटा कहां कुन से कॉड्रेट में लाए कर रहा यह पता होना चाहिए तो इसके लिए जो कंडिशन दी है तो थर्ड नमें पॉजिटिव रहता है और अभी इसमें हमी चेक कर लो अदेखो एंप फॉज़िए और इसके लिए पॉज़िए बाहिस भी विए लिए tutte इनलेगेज और रिव संट्वरू करना इह लिए नौर्ट इस की लिए कॉज़िए पटेर्ट इस पार्ट इसके लिए पॉनसी ए पॉनसी भंधाना इड बंसी से लि कि तो इसे यहां पर फंदामिंट को तो टीटा लिकिन इंस्ट अप्धि अंगल 's Champ you arebest वर एンド यसक्त स्क्वेर इस और तो दो वन प्लश्वेर्थ यस पहले आपको से की वहलिमेले हिए तो यमेड़ you can easily solve the second question. Okay. Now the next question is if 2 sin A is equal to 1 is equal to root 2 now the next question is if 2 sin A is equal to 1 is equal to root 2 cos B and angle A is greater than pi by 2 less than a2 less than pi angle b greater than 3 pi by 2 less than 2 pi then find the value of tan a plus tan b upon cos a minus cos b two different angles are given and condition two sine is equal to one as well as root 2 cos b तो ये तीनों equal है तो इसको इसमें हम separate कर सकते हैं that is इसी को हम ऐसा लिख सकते हैं 2 sin A is equal to 1 and 1 is equal to root 2 cos B so therefore sin A is equal to 1 upon 2 and cos B is equal to 1 upon root 2 सब्सक्राइब करना है उसमें को एक के लिए कुन सा ट्रिक्नामेट्रिक फंक्शन चाहिए आपको टैनल चाहिए और को से चाहिए बागी नहीं चाहिए तो आप साई पता है तो को से निकाल सकते हैं fundamental identity set so we know that sin square a plus cos square a is equal to 1 yeah when you put for a 1 upon 2 whole square plus cos square a is equal to 1 so cos square a is equal to 1 minus discuss square character so cos is equal to cross multiplication करोगे so 3 by 4 cos square a therefore cos a is equal to plus minus under root 3 by 4 it means plus minus root 3 upon 2 so this is cos a okay a plus minus में से कुछ सी वैली लेना है it depends on the that condition this a is greater than 5 by 2 but angle a is greater than 5 by 2 and less than 5 it means greater than 5 by 2 5 by 2 means 90 degree or 5 means 180 degree 90 से greater और 180 से लेश्ट इसे लेश्ट को इसे लेश्ट को बार्रेंट में लाया कर रहा हो और शेकंड पॉजिटिव रहता है कि एस टी सी पता आपको सेकंड कोंड पॉजिटिव है साइन आएं को सेक आप किसके लिए बाइं रोट कर रहे है कोस के लिए तो कोस क्या रहे आगा यहां इसलो बट देर्फोर एलाइस इन सेकंड कोंड इसे क्वाड़न में सेकंड देर्फोर कॉसे इस एक्वल तू सिकंड कोंड ने शाइन और को सेक पोजिटिव रहेगा और कॉस क्या रहेगा निगेटिव माइनस रूट 3 अपूण 2 तो कॉसे मिले आपको बश्या और यह साहीन है और एंगल A के लिए कुन सा टिक्नोमेटिक फॉंक्शन बाइंड आपको बता है 10 A is equal to sin A upon cos A so what is the value of sin A sin A it is 1 upon 2 and what is the value of cos A it is minus root 3 upon 2, 2 will get cancel minus 1 by root 3 so this is tan A so we will find only this 3 trigonometric function 1 is given and remaining 2 because the value which we have to find out that contains only tan A and cos A now the about cos B next angle is about B cos B is given and you have to find the tan B so again we will apply the fundamental identity sin square B यहाँ सिर्फ एंगल चेंज हो गया है यहाँ पर एंगल A था भी एंगल कौन साथ B sin square B plus cos square B is equal to 1 अब cos B की value पता है आपको sin square B is equal to cos B की value 1 upon root 2 whole square is equal to 1 so sin square B is equal to 1 minus this square करोगी तो 1 by 2 और यह क्रोस क्रोटिफिकाशन करोगी तो 1 by 2 sin square B therefore sin B is equal to plus minus 1 by root 2 square root ले ले दो रोलाइ दो चेंगल रूलों रूलों रहेगा okay, फिर से गें तो इल्ए और देर and condition B is greater than now B is greater than 3 pi upon 2 and less than 2 pi 3 pi upon 2 है और यह 2 pi है 316 it say greater or it say less इस्कुन से कॉर्टरंट में है यह फूर्थ कॉर्टरंट यह फूर्थ कॉर्टरंट में कुन पोजिटिव होता है ए एस दी सी मिन्स कॉस और इंड सिक ओजिटिव रहे हैं आप किसके लिए पेंड़ और करें हैं साइन क्यारेगा निगेटिव देफोर साइन दी इस इकॉल टू माइनस वन बैग रूफ टो इस इंड बी बजाएं यहां पर कॉस्वी है और कॉन सा निकार दा है तैन दी तो तैन दी एक हैसे मिलेगा आपको तैन बी झेल से निकार डू निग से और कॉस्वी इंडshots यहां टो घूफ टो लिट मैं वेति देख साइन निगमारि दो से लिए लिए और कॉस्वी इपा लू पार कॉस्वी ते कि से प्रते हैं टो टो कोाविए मिलेए 10 गूस्वी हैं रह ए circuits कार்ट counting grateful टिग्नोमेट्रिक फंक्शन निकालने के ज़र अतनी है अभी जो वालिव हमको फाइंड आउट करना है तैने प्लस थैंग भी अपोन कॉसे माइनस कॉस पी इसमें वैलिए सुट कर तैने की वैलिव इतनी है तैने इडिस इस माइनस वन बारूट थी जासनी प्लस पाइंग टनी की वैली जासनी कॉसी है यह थैसरूट थी उपाँ टो बारूट बारूट तो बारूट थी इस पारूट पारू ड्यूट कोसी कासी वां रूट थी now cross multiply it minus 1 minus root 3 upon root 3 upon minus root 3 or root 2 minus 2 upon 2 root 2 division ka conversion इन्टू में करोगे minus 1 minus root 3 divided by root 3 into 2 root 2 upon root 3 into root 2 minus 2 इसको और simplify हो सकता है क्या दिखाए है यह minus common निकाल सकते हो 1 plus root 3 into 2 root 2 upon root 3 multiplied by यहां से भी minus common निकाल होगे और root 3 multiply करोगे तो 3 root 2 root 3 into root 3 3 minus minus common निकाल है तो plus two root 3 This is your answer यहां से Idजो क्योंज और आई यहां परी duranteाम आई क्ष मस्माद और रूट करोगे जन्ह सकते है 성्हिप्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प暂म vos रूभ्प्प्प्प्प्प्प्प्प्या सकते है झाल झाल